हेलो एप्रिवन, सबको नमस्ते, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दे, लाइक करें, शेयर करें, आज हम आपको बहुत ही बढ़िया रेस्पी बताने जा रहे हैं, मैंगो डेजर्ट, ये बच्चों को भी बहुत पसंद आता है, आप पार्टी में भी बना सकते हो, बर्डे में बना सकते हो, इसके लिए हमने डेड़ आम था ये, आम को छोटे-छोटे टुकडे कर लिए हैं, कस्टड, कस्टड हमने पहले से बना के रखा ठंडा होना चाहिए, थोड़ा सा मिल्कमेड और बिस्किट, बि आप में डालतकीं, किसी भी चीज में इस तरह से पोली ठीट इस इसको हमने करश करना है, ईस तरह से सारे बिसकिट करश करना है, और चूरा बनाना है, इससा कूरा, में ब्लान में रख देंगे और यह मंने एक चम्मज मिलक मेट डालना है और इसको मिलक मेट डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंड़ा अब में सर्विंग गिलास लेंगे इसमें डाल देंगे सबसे पहले कस्टड डाल देंगे दो चम्माच हमने कस्टड डाल देना है और इसको थोड़ा सा इस तरह से फैला दें गिलास में अब इसमें हमने डालने है बिस्किट क्रम्स अच्छे से डाल दे इस तरह से अब इसको चम्माच से थोड़ा सा इस तरह से सेट कर दे कि दोनों गिलास में इस तरह से सेट करते जाएं बहुत ही अच्छा डेजेट बनता ये बच्चों को तो बहुत पसंद आता है कभी बर्डे पार्टी हो या आपके घर में कोई पार्टी हो तो उसमें भी आप बना सकती हो अब इसमें हमने मिल्कमेड में जो आम पठखे थे म लाके बो डाल देंगे दो चमच डाल दें इससे कस्टड डाल देंगे पूरे आम को ढख देंगे कस्टड से अब हम थोड़े से हमने क्राम्स टालने हैं अब हम थोड़े ही डालेंगे इसमें फिर से मैंगो डाल देंगे जो बचे हुए है अब फिर से कस्टड डाल दें इसको पूरा ढख देंगे उपर से थोड़ा थोड़ा बिस्किट क्रम्स डाल देंगे हलका हलका डालें इस तरह से चारो तरफ थोड़े से मैंगो रखतें इसके उपर डेकोरेशन के लिए हमारा मैंगो डेजर्ट ठाने के लिए तयार है बहुत ही टेस्टी बनता है जरूर बना कर देखें बच्चों को बहुत पसंद आएगा बड़ों को भी पसंद आएगा थैंक्स पोर वाचिंग झाला हो